यह बाल का नया स्टाइल है क्या? बाल कटवा के क्या होगा सर, इसलिए स्टाइल के लिए छोड़ दिया बस पांसो रुपय बरो और निकलो बाल ना कटवाने का पांसो फाइन? तुमारा नमबर प्लेट साही नहीं है, इसलिए सिदे सिदे पैसे बरो और निकलो तुम्हारा घर का है? मैं मिशेन एफे में आरजी हूँ सर, आरजी एलविन हेंडरी तो तुम हो एलविन, फिर तो हजार रुपे निकलो गावालों के साथ जो दोखा दड़ी कर रहो, उसका जुर्माना सर, सच में मेरे पस उतने पैसे नहीं है, मैंने प्रीस्ट बनने के पढ़ाई की है पढ़ाई करते-करते, मेरा मन म्यूजिक में लगया, तो मैंने पढ़ाई रोग दी चर्च के बगल में मुझे म्यूजी का काम मिला था वो मैंने किया लेकिन सैलरी बहुत ही कम थी सर आप से जुट बूल के क्या फायदा सर मैंने तुम्हारी लाइफ हिस्ट्री पूछी है क्या सर मैं बस अपने प्रॉब्लम्स बता रहा हूँ और कुछ नहीं मैं इतनी दूर काम करने हैं और तुम्हारी प्रॉब्लम्स सुनने के लिए जलो निकालो हूँ लेकिन सर इसकी जेब चेक करो जरा पैसे दे दो और लिख लो सुनिए तो सर ये मेरा रुमाल है सच में हजार रुपया नहीं है सर पैसे दो देने पड़ेगे पैसे दो अधर हजार नहीं है तो पासो ही दे दो सर मुझे पेट्रोल के लिए कुछ पैसे चाहिए पका जूट बोल रहा है सर इसकी पॉकेट चेक करो इसमें जरूर है सर वो तो रुमाल है बोला था ना सर प्लीज क्या करें सर साय से शुपाकर कहा रखे हो तुम सर आज से चेक करो पुली स्टेशन जाओगे तो डबल भरना पड़ेगा समझ गए तुम वीडियो बना रही हो हां चलो इधर आओ मेरी बास सुनाई नहीं दे रही है क्या इधर आओ अरे जल्दी आओ यह तो वो है ना मस्त लग रही है स्पॉंज लगा रहे है आशकल ऐसे लोगों की तादाद बहुत बढ़ गई है रात होते ही धंदा शुरू यह तो दिम्मे ही कर रही है यह लैगमिज सर इंगलिज जाड रही है रेट बढ़िया मिलता होगा क्यों सर यह लीजे पास सो रुपय अब यह पैसा कहां से है इसको देने के लिए रखाता गया कहीं लेकर जा रहा इसको सर यह मेरी दीदी जैसी है दीदी है और वो भी यह इसके साथ चलने में तुझे शर्म नहीं आती है कि पहले तो बहुत शरम आती थी सर लेगिन जबसे इसके दिल को समझा है तब से कुछ नहीं लगता इतनी दूर तक कुसे समझा लिया है मुझे नहीं लगता यह सच बोल रहा है सर हमने कोई गलत काम नहीं किया है और हमारा नंबर प्लेट फार्मेंट वालिड है ये किस ने कह दिया मैंने सर ये नियम कानून आप कहां से सिख राए उपर से आपकी जीप की नंबर प्लेट भी टूटी हुई है और आप सिविल ड्रेस में है सर क्या इससे डिपार्टमेंट क हांने चर्फ के रोनेंट हिंट रहे ये तो हमें यहां पर कानून सिखा रही है इसका मंबाइल चेक करना होगा फेस्बुक में डालने वाली हो तो फिर किसलिया गलती को दिखाने और सुधारने के लिए तो तू हमें सुधारने वाली है हमें सुधार जाना चाहिए न आपा हाँ, सही कहा आपने दोनों को उठाकर जीप में डालो यह हमें कानुन का पार्ट पढ़ाएंगे और फिर हम इने सिखाएंगे कानुन एचलो चलो बटा अइसे दो दे दिये ना सर मैं फादर को फोन कर लो तेरा फादर यहां कर क्या करेगा फोन इदर टेवल पर रख चलो रखो अब सुनो अपने ओफेंस सर लिकिन सर उसके बाद 83, 84, 89, 177 सारे सिक्षन साड़े आठ हजार रुपे लाकर भर और गाड़े लेकर जाओ सौरी सर, सौरी इसे कहते हैं कानुन समझ में आया? कानुन का आप इस तरह से मिस इंटरपेटिशन करेंगे ये मैंने नहीं सोचा था तुम अपने आपको वकील समस्ती हो ये, वकील, कुछ भी बोलता है मैं S.I. सेलेक्शन के लिए प्रेपेर कर रही हूँ सर S.I. पुलिस, सुना तुमने अब हमारे डिपार्टमेंट का क्या होगा, सर तुम्हारे जैसे चीज़ को पुलिस फोर्स में नहीं लिया जाता आजकल जैसा टॉर्चर हम पुलिस वालों से सह रहे हैं इसका कारण पता है आप जैसे लोग, जब इस डिपार्टमेंट में मेरे जैसे कोई आएगी तो ये सब नहीं होगा I want to set an example सर तुम्हारा एक वीडियो मेरे पास आया है क्यों करते हो इस तरह का काम तुम तुम्हारे खिलाब कम्प्लेन आई है क्या कम्प्लेन है? कोई गाओ का आदमी वीडियो रिकॉर्डिंग करके कंट्रोल रूम के वाट्सप नंबर में भेज दिया है तुम सिबिल ड्रेस में ड्यूटी करोगे क्या? और जीब की नंबर प्लेट भी ड्यूटी हुई है मामला अब डीजी पी तेक पहुँच गया है तुमने पी हुई थी क्या? नहीं सर, मैंने पी नहीं थी सर तुम्हारे खिलाब बहुत सारे कंप्लेण्स आ कुखे है सपिंसन लो और काानी खतम करो गैशने कंप्लेंं किया उसके नंबर तुमे बेजा है उससे बात करो, उसके पहर पकड़र उससे माफी मांगो और केसे पीजा चुड़ाओ मैं बात करता हूं सर वो यहीं पर है वो वीडियो कहीं और लिखने हो जाए देखियेगा सर सौरी सर क्या हुआ सर कुछ भी नहीं बैटो तुम लोग ने ठीक है सर तुम बैटो कि इस बार तो तुम लोग जो पॉइंट नहीं भरना है पर ऐसा दुबारा मत करना सुन लिया न हुआ कि डिलेट के बाद भी रिकावर हो सकता है क्लाउड बैकप वाला फोन है अभी तक मैंने पब्लिक प्लैटफॉर्म पर अपलोड नहीं किया है पर यह मैं समझना कि आपक कि जनता के सामने हमारा इंटियर डिपार्टमेंट बुरी तरह से बद्नाम हो जाएगा बहुत जल्द मैं भी पुलीस वाली बनने वाली हूं तो डिपार्टमेंट की बद्नामी नहीं चाहती हूं कुछ भी हो आपको अपनी गल्ती का अशास हो गया यह मेरी लिए काफी है अशास है अशास है आपके पास है मेरा भी तो आपके पास है मेरा फोन थैंक्यू सर ओफ लेकिन मेरी कुटी तुम्हारे अप्लिकेशन को पीए सी में क्यों रिजेक्ट किया गया मेरी समझ में यह बात नहीं आ रही है कहीं अप्लिकेशन डिटेल्स मिसमैस तो नहीं हो गया है पीएस्सी हेड ओफिस पे मैं आज सुबर फोन किया था वो कह रहे थे उनको भी कुछ नहीं मानू सोच रहे हैं खुच जाकर उनसे मिलो ऐसे मिलने से कोई फायदा नहीं होगा मैरी कुटी पहले भी इस तरह के कई केस हो चुके है आजकल सारी प्रक्रिया कंप्यूटराईज हो गई है न शायद पीएस्सी ओफिस से एप्लिकेशन गलती से आ गया होगा फिर भी मैरी कुटी तुम्हें कोट में जाकर क्लियरेंस लेना ही पड़ेगा इसमें तो बहुत टाइम लग जाएगा न हाँ इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि पीएसी ओफिस जाकर अपना समय बर्बाद मत करो तुरंत एक वकील को पकड़ना ही सही होगा वैसे वी रिटरंड टेस्ट देने के लिए अभी एक महिना बचा है और जितना हो सकेगा मैं मदद करनी की कोशिश करूँगा आप क्या करेंगे तुम्हारे लिए प्रार्तना करूँगा इस ब्रिलियंट मास्टर की प्रार्तना से तुम और वी फेमस हो जाओगी मेरी कुट्टी पहली बार एक ट्रांसजेंडर एक एसाई बनने वाली है मुश्किल तो होगी वैसे इस ऑफिशियल रिकॉर्ड में जैसे की पास्पोर्ट, पैन काड, आधार काड इन सब में मेरी कुट्टी का नाम मातु कुट्टी है लेकिन पी एसी अप्लिकेशन में तुम फीमेल हो पी एसी इस जानकारी को खलत जानकारी मानेगा मालनो P.A.C की तरफ से इस मामले को लेकर application reject हो जाती है तो court में जाने से हम case जीच जाएंगे लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है अभी तक formalities पूरी नहीं हुई है वैसे gadget का notification जल्दी मिलने का कोई रास्ता है पता है न, consent officer एक सप्ता के छुट्टी पर है यही इस bureau की परिशानी है कोई ना कोई तो रास्ता होगा न, हम ढूड़ लेंगे anyway, thank you so much तुम्हें थैंक्स बोलने की ज़रूरत नहीं है बैसे मुझसे भरदाश्ट नहीं हो रहा है कितने soft हाथ है कैसे वकीलो यार, ब्यूटी देखी पिखल गये ब्यूटी का सवाल नहीं है चुम्भी किया आकर्शन है चुपके खड़ोने का मान करता है यही तो उसकी सबसे बड़ी खासियत है वैसे जितनी खासियत देख ली उतनी काफी है यह तुम बोल रहा है ठीक है तो चलो, स्टूडियो में चलते है कारेकरम सुरू करते है तुम दोनों क्लास्मेट हो गया हाँ माडम, हम लोग सेकेंड तक साथ में पड़े हैं इसकी बच्पन से ही खवाइश थी कि यह पुलिस डिपार्टमेंट में जॉइन करें अगर ये साल निकल गया तो महनत बेकार हो जाएगी आप करती क्या है मैं एक छोटी सी इवेंट मैनेजमेंट कमपनी चलाती हूँ माडम अप्लिकेशन दियोए ज्यादा समय नहीं हुआ है मिनिमम थ्री मॉंट्स यही टाइम पीरियर है गजेट में नोटिफिकेशन आना ये सब डियो आफिस के ऊपर है अगर उसमें किसी तरह का कन्फिशन हुआ तो थोड़ा लेट भी होता है माडम अगर ये गजेट नोटिफिकेशन अभी नहीं मिला और बात में मिला तो मुझे कोई फायदा नहीं होगा अगर मुझे डराने और धंकाने का तुम्हारा इरादा है तो आइकन मेक शूर आट ये विल नेवर गेट इट माडम मैं भी आपकी तरह एक आउरत हूँ बस मैं बच्चे नहीं पैदा कर सकती ये ही डिफरेंस है मुझ में और आप में ओ तो ये बात छोड़कर बागी सब में तुम परफिक्ट हो माडम माडम प्लीज इसकी तकलीफ समझे कैसी तकलीफ मैं एक पुरुष नहीं हूँ इस बात से फ्रस्टेटेड हूँ मैं और इनको देखो क्योंकि आप औरत की आमियत को नहीं चानती है माडम, सौरी, मैरी, रुको, मैरी, मैरी, तुम जड़ा रुको, मैरी, हमें ज़रूरत है इस वाक्ट शान्ती से काम लेना होगा तुमें, चलो, एक बार मिलकर उन्हें रिक्वेस्ट करते हैं अब request से कोई फायदा नहीं, वो नहीं देने वाली, उसका attitude देखा, वो मिले न मिले, आधार कार्ड अपडेट होने में एक मिना लगेगा न, और तब तक तो selection की date निकल जाएगी तुम tension मत लो, हम कुछ सोच लेंगे हाँ हम सोचेंगे, बस यही काम करेंगे हम मैरे सपने तो मिठी में मिल गया, ऐसा कुछ नहीं है, यह पक्ड़ो जरा मैं वाश्रूम होकर आती हूँ हाँ, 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 कर दो कर दो पता है फिल्म डारेक्टर बनने के लिए मैंने पूरे फिल्म इंस्टिटूट जाके पढ़ाई की थी लेकिन मैं क्या बन गया जो हम चाहते अगर वो आसानी से मिल जाएगा तो लाइफ में थ्रिल का रहेगी दुख के खिलाफ जंग लड़ना ही स्पिरिट होता है मेरी जिन्दगी का सबसे बड़ा सपना क्या था फादर पता है यही कि मेरे माबाप एक दिन मुझ पर फक्र महसूस करें पलिस यूनिफार्म पहन कर जब उनके सामने जाऊंगी तो उनको मुझ पर गर्व होगा लेकिन अब यह नहीं होगा तो क्या तुम्हारे अंदर दूसरा काम करने की काबिलत बिलकुल भी नहीं है हम जैसे लोगों को यह यूनिफार्म ही रिस्पेक्ट दिला सकती है और कोई नहीं दिलवा सकता उसके लिए अब हमें क्या करना होगा मेरी कुट्टी हम कुछ नहीं कर सकते हैं आगे क्या करना यहीं पूछने के लिए इस चौकट पर आई हो भगवान ने भी कुछ सोचा होगा है ना पादर आजकल आप जिम नहीं जा रहे हैं क्या अगर तुम्हें तकलीफ है तो फिर से जाना शुरू कर दू बोलो अच्छा इस गाउं के लोग दूसरों की फिक्र बहुत करते हैं है अरे फादर आईए मैरी कहा है टेरेस पर है कल रात से वहीं पड़ी हुई है अरे बाहर तो इतनी ठंड है देखो कहीं वो बीमार ना पड़ जाए उस पर ध्यान देना जरूरी है मेरी बात कहां मानती है वो वो ऐसा क्यों कर रही है मैरी कुट्टी चलो हम लोग थोड़ा बाहर टेहल कराते हैं आज नहीं फादर आज मैं बहुत थकी हुई हूँ सब ठीक होच आएगा मन से ही शरीर प्रभावित हो जाता ही अजीब बात है ना फादर बहुत स्ट्रेंज है न तुम कहीं फिर से चेन नहीं जाने की तो नहीं सोच रहे हो इस तरह हार कर भागने चलो आओ मेरे साँ चलो आओ मैं एक नया प्रोग्राम शुरू करने की सोच रहा हूं तो उस मामले में बात करने के लिए यहां आया हूं असमें मुझे क्या करना होगा देखो इस इलाके में सिर्फ एक ही एफम है और वो एफम सिर्फ और सिर्फ हम आ रहा है वैसे भी आजकल हमारे लेस्नर्स काफी बढ़ गए है इस बारे में मैंने तुम्हें एक बार बताया भी था न हैपिनस आवर जंदगी में सवाल जवा समस्या सुख दुख इन सब को शेर करने का प्रोग्रेम बहुत अच्छा क्वंसेप्ट है फादर तो क्या तुम इस शो को होस्ट करोगे मैरी दूसरों को समझने के लिए जो नरम दिल चाहिए वो है तुम्हारे पास लेकिन फिल्हाल तुम ये प्रोग्राम कर रही हो ये बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं कल पूरी रात आपने मेरे लिए इस प्रोग्राम के बारे में सोचा था हाँ बिल्कुल जहां अंत होता है वहीं से एक नई शुरुआत भी होती है इसी को जिन्दगी कहते है पहले तुम्हारी आवाज को यहां के गाउवालों को पसंद करने दो तुमने जो जिंगल गाई वो क्लिक हुई ना तो ये भी क्लिक होगा लेकिन तुम्हें अपना नाम बदलना पड़ेगा और वो भी मैंने सोच लिया है आर जे एंजल तुम्हारे पहले जन्म में मातु कुट्टी नाम करन भी मैं नहीं किया था ना दूसरे जन्म का मेरी कुट्टी भी मैं नहीं रखा अब ये है तुम्हारा तीसरा जन्म ओहो इस तरह की डिसीशन आप खुद मत लीजे फादा मैं कोशिश करूंगी पता नहीं हो पाएगा या नहीं मुझे पूरा यकीन है हम काम्याब होंगे लट्स सी गुद मॉनिंग मैं हो आरजय एंजल हापिनस हार्स के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है ओके क्या गुट स्टार्ट मेरी कुटी मैं कॉल कनेट कर रहा हूँ अपके हलो इंगलिस ना आना कोई गुना है क्या आपका नाम क्या है मेरा नाम पता चलेगा तो क्या आप मुझसे बात करोगी अहो लगता आप गुस्यम है खेर अपनी परिशानी बताइए मुझे इंगलिस नहीं आती इसलिए लवर छोड़ कर चली गई मैं उसे मा डालूगा या येसिर से चेहरा जला दूगा आप ये दोनों काम मत कीजे आप उसे प्यार करते ही आपके आवासे पता चल रहा है आपको इंगलिस नहीं आती इस वज़े से जो लड़की आपको छोड़ कर गई वो एक पागल लड़की है वज़े भाशा नहीं होनी चाहिए भावनाय होनी चाहिए एक दूसरे की भावनाओं को कमिनकेट करने का सिर्फ जरिया है भाशा मैं इसको भुला नहीं पा रहा हूँ मत भूलो उसकी आदों को लेकर कहीं बैठ जाओ लेकिन कभी भी जिंदगी के साथ खिलवार नहीं करना चाहिए वैसे भी उस लड़की के अलावा कोई और भी मकसद होगा ना आपकी जिंदगी में और क्या मकसद है होगा वो सोच कर मुझे फिर से कॉल करो मोबाइल नमबर मिल सकता है कल आप मुझे इसी नमबर पर कॉल कीजे एंजल आपकी आवाद तो मर्दों जैसी है हम आवरत और मर्द दोनों को एंजल कहते है न बस आवाद का मामला भी वैसा ही है ठीक है एंजल कापी हद तक मेरे दिल का बोज हलका हो गया क्योंकि मैंने आप सिब बातें की शाहद ऐसा ही है आपके एनिवे यू टेक केर बाई बहुत ही बढ़िया मैं इससे भी बढ़िया कर सकता हूं यहां नहीं तुम किसी बस टंपे जाके करने यह सब मेरी दूसरा कॉल करनेट कर रहा हूं हलो मेरी एक परिशानी है इससे लिए फोन किया ननी परी तुमें क्या परिशानी है यहां जो और्फनेच है यहां बर्दी सेलिबरेशन है मेरे क्लासमेट का इसमें परिशानी क्या है यह तो खुशी की बात है कल यहां सारे पेरेंस काड़ी में आने वाले है और हमें थोड़ी देर आइपैड में खेलने भी देंगे और खाना भी देंगे तो इसमें परिशानी कहा है? जब वो वापस जाते हैं तो लगता है मेरे पास कुछ नहीं है मैं रात बर ये सोच कर रोती हूँ कभी-कभी मुझे बहुत गुस्सा भी आ जाता है मुझे लगता है कि मेरा कोई नहीं है ऐसा नहीं सोचते बिटा मैं समझ पा रही हूँ जैसे सब के पेरेंस होते हैं वैसे तुमारे साथ ईश्वर है दिल लगा कर पढ़ा है लिखाई करो और एक बहतर इंसान बनो इससे ज़्यादा जन्दिगी की सार्थकता और कुछ नहीं हो सकती अज़ झुमारे सार्थकता घंसान करो हेलो ब्रिलियंट मास्टर के 70% स्टुडेंट्स एसाई सेलेक्शन के रिटर्न टेस्ट में पास हो चुके हैं अगले सप्ता बैस शुरू होगा जो एंजल न कहा वो सच है सुनो एक काम करो तुम लोग वहाँ बिरियानी भेज दो हम लोग साथ में जाएंगे तु उसे और तकलीफ होगी थांक यू सो मच हलो गिद मारिंग आर जे एंजल हो ना हाँ जे हाँ मेरा नाम फिलिप है मैं यहाँ माली का काम करता हूँ वैसे बेटी तुम्हारा यह जो प्रोग्राम है ना उसे सुनकर दिल को बहुत सुकून मिलता है मैं प्रोग्राम का इंतजार करता हूँ तुम यह प्रोग्राम बहुत अच्छा करती हो हलो मुझे बहुत पसंद है थैंक यू अगर किसी अच्छी कंपनी से ओफर आया तभी जोईन करूँगी नहीं तो पढ़ाई करूँगी मेरा यही प्लान है यह प्लान नहीं प्लान नहीं और चुट्टी लेकर प्राइविट सिक्टर में काम करना वह मैं कर नहीं सकता यही प्राबलम है हां मैं चुट्टियां कहीं घूमनी के लिए ज़रू ले सकता हूं कम से कम थोड़ा मूड तो चेंज हो जाएगा मैं सिप तुम क्या सोचती हो जैसा तुम बोलोगी वैसा होगा देमाग पर स्ट्रेस मत दो तुम तुम्हारे पास टाइम है सोच के बताना तुम ठीक है आपको रिटायर हुए कितने साल हो गए पिछले साल बाहर कोई आया है मैं आभी आती हूँ यह कौन है मुझे ने पता है कौन है यह टीचर यह मां का पुराना स्टुडेंट है यह मेरी टीचर है मैं आसे गुजर रही थी तो सोचा मिलनूं बहुत दिन होगे थे मिले यह से लग रहा मैं गलत वक्त पर आ गए हूँ यहां कोई शुपकार यह हो रहा था लगता है ठीक है मैं चलते हूं आइम सो सॉरी बेटा कम से कम एक मेसेज तो कर देता ना मां आपका बद्ध्य था तो सर्प्राइज देने के लिए आ गी थी लेकिन उल्टा सर्प्राइज हो गया यह साड़ी है कि वैसे एनी के अब शादी किम रहोगी है एक चाही तो पिखर जाना बेटा नहीं मम्मी अभी नहीं पापा और एनी ने जुका उसका दुख नहीं है मुझे कभी ने कभी ने कभी उनकी उनकी सहमेती से इस घर में कदम रखोंगी अभी चलती हो मां चलते हो मुझे अलफा चिकन खाना है आंटी तुम्हें तेस्टी दोसा और चटनी बना कर देगी मुझे ये नहीं खाना अखर इस तरह से क्यों रो रही हो तनू ऐसे रोती रहोगी तो बीमार पड़ जाओगी अब रोना बन करो यह लो ममी का कौल बात करो हलो मुझे मम्मे से कोई बात नहीं करनी मुझे अलफा चिकन घाना है यह बेवजे की जित करके रो रही अब में क्या करू अरे वो जो भी मांग रही है उसे खरीद कर दे दो ना तानू घर आउंगी तो मारूंगी हां देखो माने भी बोल दिया चले चलते हैं चल्चप एक कर दूंगी अरे दुखान कौं कैसे पहचानेंगे अ एक्स्क्यूज मी हाफ अलफा चिकन हाँ टाइम लगेगा दस मिट लगेगा दो मिनिट वेट किया होता तो दोसा खा लेती है नहीं मुझे यह खाना है मुझे आइस्क्रिम भी चाहिए चटोरी हो गई तू देख वहां कड़ी है आइस्क्रिम चाहिए आइस्क्रिम नहीं खाते अगर हम इसे चोड़ देंगे तो आगे मुश्किल हो जाएगी इस गाहों में मर्द भी रहते हैं उसे अहसास होना चाहिए चला जा तुमारे कि आए किसकी बच्ची है इस बच्ची के साथ धंदा कराति एक है कि इस बच्ची को कहां से उठा के लाई है अरे भी चाहँ अप्रोज में आव्रत रहती है ना उसी की बच्ची ऑुसराइब आ देखने में वह भी बहुत तेज लगती है जा हूं कर दीजर इसकी मां बाहर काम करती हो तूर थभी त्टी चलती है मर्द या हुरत ये जाने पुरे गाउवाले को देखने देना देखने दे चीज और इसनल है कि नकली है विदियो के बना रहा है चल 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 पुलिस आ गई है अभी गल्की से विधर मत आना है समझे क्या हुआ अरे ज़र अच्छे से पोस्टे ना यहां बड़ी आई और बनने तो की रेचे अटो रेचे आटो है कि यहां रेचे तो की के बड़ी फे लिए प्लीजी तो कि अल्प में प्लीजी से अधान है अ अमल्पे ब्लीजी अ हम लोग वहां दो पैट्ट इस निस तो यह आके बोली अगर चिकन दिला दो तो मैं चलने को तयार हूँ सिर्फ इतना ही नहीं सर यह बच्ची को भी वेजने को तयार हो गए थी स्टाप इस नॉंसेंस सर यह दोनों जूट बोलें सर बच्ची को लाकर इस तरफ खड़ा करो चलो मेरो मत कुछ नहीं होगा चलो मेरे साथ तुम लटो बच्ची को इसर ऐसा मत कीजिस सर तुम वही रहो तुमारा माबाप कौन है उन्हें फोन करके बताऊंगा मैरे कोई नहीं सर तुम सीधे आसमान से टपकी हो गया सर वह गल्फ ने रहता था नव फिलिफ उसी का लड़का है ठीक है तो फिर फिलिफ का नमबर पता करो फोन करके उसे यहां बलाओ उससे बात करता हूँ वाट फॉर्ट फॉर्ट वह सब तुम मुझे देखने दो समझ गई अरे तनू मा आँ मा आगी ऐसे अजीब लोगों के साथ अपनी बच्ची को बाहर क्यों भेशती हो वैसे बात क्या है सो तुम्हारी बच्ची को अभी इनके साथ भेजने वाली थी गलत काम के लिए आखे नीची करो नीची करो कहा तुम लोग कंप्लेन लिखा कर यहां से जाओ मैं बाद में बिलाता हूँ अब जाओ सार यह ऐसा काम नहीं कर सकती मुझे यकीन है तुम्हें यकीन है अपने पती का नंबर दो मुझे नंबर दो मुझे सर मत कीज़े सर नंबर बताओ 9847163734 क्या नाम है तुमारे पती का मधू मिस्टर मधू पुलिस टेशन से कुंजी पालन बात कर रहा हूँ तुमारे बच्ची और बीवी यहां भी पुलिस टेशन में किसी मामले में है बड़ी समस्या हो सकती है तुम चेन नहीं हो हाँ यही है बात करो हालो बच्ची को अकेला छोड़ कर नहीं जाना था बोला था न मैंने मधू जब में यहां यही तो मेरी उसके साथ थी यह क्या बात हुए मैंने कितनी मार समझा कि आइसे लोग को अपने जाथ मत रखो समझाता हो समझती नहीं नॉंसिंस नेरी बातों के तो को इज़्जत ही नहीं है अपनी मनमानी बंद करो यह सिर्फ मिसंदेस्टेंडिंग है मधू प्लीज कोई मिसंदेस्टेंडिंग नहीं है अभी के अभी बच्ची को लेकर घर जाओ आयाम नथिंग मोर टूसे मधू तुम घर जाकर मुझे फोन करो मैं तभी बात करूँगा अब मा बेटी वही करो जैसा डड़ी ने कहा है अब इस मामले में करना क्या है हम सोचते हैं और अपने बच्चे को ज़रा ठीक से पालो कोई उच नीच हो गई तो फिर क्या होगा समझ में आया चलो जाओ क्या हुआ नहीं जाओगी कहानी बदलना चाहती हो क्या जाओ जाओ मामला तो बिलकुल बिगड़ गया है इसी पुलिस टेशन में ऐसा ही बनकर आने की बात कर रही थी है पर यहां किसमत में कुछ और लिखा है सर इसके फादर फिल्प को फोन कर दिया वह आने वाले है आने दो इसे इस हाल में लॉक अप में रख सकते हैं क्या सर इसलिम बलाव चड़ी में बहुत सारी प्लास्टिक भर कर रखी होगी कहीं इसने आत्मत्य कर ली तो हम मुसीबत में पढ़ जाएंगे सर वैसे क्या करना चाहिए सर मर्द होगा तो कोई परिशानी नहीं लेकिन और अरत होगी तो छूब भी नहीं सकते तो तुम्हें मर्द के रुप में देखें या औरत के रुप में मेरी जिस से इंसान को देखकर अप्ताय नहीं कर पा रहें कि मर्द की नजर से देखों आकह तो मर्द दिखाते हैं चड़ी में अंदर डाल दो इसे यह तो बेसिक में खड़ा करो चलो उतारो हां उतार कपड़े अंदर क्या-क्या छुपा के रखी हम भी तुद देखे ज़रा तुम जाकर इसकी मदद करो हम चुएंगे तो इशू बन जाएगा प्लीज प्लीज अप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ तब यह मामला खतम हो गया था अब क्या लड़की को कोड़ बेच के फसना चाहते हो क्या पीडोफीलिया इम्मोरल ट्रैफिक इसमें कोई नहीं ठीक हैगा अगर तुमने अपना बदला लेने के लिए केस किया है तो याद र इसलिए केस रिजिस्टर मत करो सर पुराना बदला लेने की बात बहर आएगी तो नाम तो बदनाम होगा एक ट्रांसजेंडर ने पुलिस में भरती होने के लिए अप्लिकेशन देया ये दुनिया को पता चला तो डिपार्टमेंट बदनाम होगा वैसे मैंने एक रिकॉर् सर यहीं है फिलिप कौन सा फिलिप जाइए सर वो आपने बुलाया था ना हाँ फिलिप सर उसके पिता जी धरती का बोज बढ़ाने के लिए ऐसो को पैदा करके तुम आराम से सो रहे हो है ना बैट जा तो तो तुम ही उसके बाप हो ना नहीं क्या बोल रहे हो सर वो मैं प नहीं है एक मासुम बच्ची के साथ रात में दंदा करने निकल गई मैंने काई केस दर्ज नहीं किया लेकर जाओ नहीं सर मेरा उसके साथ कोई रिश्टा नहीं ょ能 देने वाला बाप ऐसा कह रहा है वहीं सुन लिया क्यों ऐसा करती है तु है जनम देते से मार देना मुझे उस वक्त बहुत गर्व महसूस हुआ था जब तुम बेटे की रूप में पैदा हुए थे लेकिन अब बहुत हो गया मेरी कुट्टी कोई भी बाप तुझ जैसे को अपना बेटा कहलाना पसंद नहीं करेगा शर्मा दी है मुझे बंद करो ये सब और जाकर कहीं डूब मरो अच्छी सोच और अच्छी शुरुवात चलिए आज का दिन ऐसे ही स्टार्ट हो इस शो की होस्टिंग आरजे एंजल की जखा हैपिनेस हावर शो में करने जा रहा हूँ आप लोगों की खुशी दुख सुख आशा निराशा इसी पर हम चर्चा करेंगे तो मैं हूँ आपका आरजे एल्विन हैंडरी आपको बस कॉल करना है 0486 222 96 59 पर मैं कल ही उसके घर गया था और आज सुख ये खबर मिल गई रिपब्लिक न्यूसंस का चार्ज लगाया है सिर्फ वो भी आप क्या कहने पर इसके अलाव और चार्ज भी क्या लगा सकते हैं इसके आधार पर मैं उसको जमानत दे रहा हूँ अभी तो जाओ जरूरत पढ़ी तो भूलाओंगा कुण जी पाल जी आपका भी चर्च नहीं जाते क्या क्या कह रहे हैं उपर वाले का ध्यान करके ही काम करता हूं नारायन सर का कंफेशन पाट सुनता हो ना तो दिल को चैन मिलता है अपने पाप का कंफेशन करने से तुम क्या हुआ है तो मुझे गूर क्यों रही है आके निची कर चलो आज़ा इसका बैग देखा तुने मस्त है ना कल द्यान नहीं दिया था प्लीज मच्चा मेरी अंटी अगर महनी गई ना तो फिर तुम्हारी मम्मी तुम्हारी देखमाल करना कब सिखेगी आशाभन पास में तो है जब मन करें आजाना तो इससे साथ लेकर आना ठीक है आयू शो अभी इस तरह जाने की ज़रूरत है क्या चलो यू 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 आजा मेरे पेसी टेस्ट को लेकर पुली स्टेशन के अंदर जरूर कुछ गड़बड़ी हुई है उन दोनों की बात्चीश से मुझे पता चला वकिल मुझे वेरिफाई करके बताएगा अगर इस तरह का कुछ हुआ तो बदले में हम लोग क्या कर सकते हैं मेरी लाइफ में अगर इतनी बड़ी अपॉचुनेटी मिली है तो डेफिनेटल फाइट फिर फाइट इतना जहलने के बाद भी तुम नहीं समझी इस सबसे मुझकिले बढ़ जाएंगी जो भी हो लेकिन कुछ दिन तुम दोनों मदों के पास जाकर रहो मैं नहीं कोई बात नहीं महां भी आती हूँ है उसरा पकड़ना इसे क्या बात है देखो इसमें कोई अच्छी ख़बार है अच्छी आज कल के इन रिपोर्टर्स को बिलकुल भी कॉमन सेंस नहीं है इसे मेरे पास रहने दो मेरे लिए इंस्पिरेशन है चलते हो हुआ आपसे कितनी बार काहा है इसे बैट के मत रुआ करो मा और और इस अख़बार को फेको इधर और आगे से अब इस घर में उसकी कोई चर्चा नहीं होगी आपने देखा ना पापा उसकी वज़े से इस घर में परिशानी होती है आपने बेटे क्लिए कितनी मन्नते मांगी थ नाइस एक्सलेंट हम हर वीकेंड में एक ऐसा सेशन करेंगे अब तुम जा अब नेक्स्ट कौन है मैं अच्छा तुम हूँ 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 एक मिनट बेट है हाँ हाँ बताई खबर बिल्कुल पक्की है वहाँ लोकल पॉलिस्टेशन में मैरी कुट्टी के पीएसी अप्लिकेशन के खिलाफ रिपोर्ट गई है कैसी रिपोर्ट है वो बस कुछ नहीं तुमारे बारे में भला बुरा लिखकर भेजा है मेरे खाल से पीएसी अप्लिकेशन रिजक्ट होने का में रिजन यहीं हो सकता है मैंने रिपोर्ट की कॉपी के लिए मैसेज भीजा है वाकिल अगर उस रिपोर्ट को लेकर हम कोर्ट में जाए तो कोई फायदा होगा पब्लिक सपोर्ट थोड़ा सा मिल जाएगा बस उसके अलावा मिलेंगे कि मैरी कुटी मैं तो तुम्हारे लिए कहीं भी आ सकता हूँ वैसे बात किया है कुछ नहीं कल बात करती हूँ कुछ कुछ होता है गिद मॉनिंग एक चोटी से ब्रिक के बाद फिर से हम लॉटते हैं हापिनेस आर में मैं हूँ आपकी आजी एंजल आज का विश के नसार जीने का अधिकार नहीं है क्या यह तो अन्याय है इसे रोकना ही पड़ेगा मैरी कुटी जैसे इंसान के साथ पुलिस ने जुकिया उसका विरोध करना ही सही रहेगा हम सब को मिलके कोई डिसीजन लेना चाहिए ना तो मेरी कुटी ने सही किया और ना ही आगी मेरी कुटी ने जान बूच कर पुलिस को बदनाम करने के लिए यह सब किया है अधिक मेरी कुटी इस रॉंग एक्जाम था थैंक यू लेकिन जिससे बदलना है वो कोई नजरिया है या कोई व्यक्ति है यह जान आज का मकसद था यहां कॉल करने के लिए बहुत बहुत कुछ कास नहीं है अब तक तो कोई रिप्लाय नहीं है देखते हैं लगी रहा है अहां जाए अच्छा है है अनिशा फ्राइडे को त्रे विंदरम जाना है यह बिटी कर रहे थी कि उसके स्कूल का एन्यूल फंक्शन अटेंड करों ओके सर्थ आज को इंपोर्टेंट तुम्हारा कलेक्टर से मिलना हुआ था क्या मेटी नहीं फादर कल मैं फिर कोशिश करूंगे कलेक्टर डीजीपी या मनिस्टर अगर इनमें सब किसी ने भी से सीरियस ली लिया तो पी एसी के री टेस्ट को फिर से कंड़क्ट किया जा सकता है इस तरह पहले भी हुआ है तुम्हारे साथ खड़ा होना और तुम्हें आर्जे बनाना शायद ये सब मुझे नहीं करना चाहिए था अब ऐसा लग रहा है हमारी सोसाइटी हमिशा से ही ऐसी है बेटी तुम चेनने जाकर वापस अपने काम को रिजॉइन कर लो वही तुम्हारे लिए सही होगा हमारी सोसाइटी और लोग बहुत अच्छे है फादा लेकिन किसे नए मामने को अपनाने में थोड़ा वक्त तो लगता ही है फादा तुम यहाँ पर खड़ी रहकर अपना और वक्त बरबाद करे हो जो मुझे पसंद नहीं है जब तुमने एफम पर मेरी कुटी की साइड लेके चर्चा शुरू की तो पूरे गाँवाले तुमारे खिलाफ खड़े हो गए थे और अगर उन लोगों को यह पता चला कि तुम ही वो आर जी एंजल हो तो अभी कुछ नहीं बदलने वाला है बात को समझो आज ये एंजल ये मेरी कुटी का दूसरा कदम है फादा इस नाम का इस्तिमाल करूंगी तभी बात बनेगी मिनिस्टर से या कलेक्टर से मिलने के लिए एक और अपॉइंट्मेंट राई करें क्या मेरी कुटी के नाम से मज़े कोई अपॉइंट्मेंट नहीं देगा और जी एंजल के नाम से ट्राई करें वो कैसे कलेक्टर मनोज वैद्याना हो सकता हमारे एफेम सुनते हो वो हमारे यां के रहने वाले हैं हाँ वो हो सकता है अगर उने गेस्ट के तो और बुलाने की कोशिश करे तो देखते हैं हाँ ये काम करेगा लगता है वैसे भी ये कलेक्टर सोशेल मीडिया में बहुत एक्टिव रहता है तुम एक बर कमेंट तो करो रिप्लाइज जरूर आएगा लेट सी बहुत गलत किया है अपने एनिका एक ऐसा भाई है ये आपने शुपा कर क्यो रखाता दरसल इस बारे में जोश को मुझसे बेहतर पता है हमने मिलकर सगाई जैसी शुबकारे को पूरा कर लिया अब इसको रोकना ठीक नहीं होगा वो इस घर के लिए मर चुका है ऐसा बोलोगे तो चलेगा बेज़दी हो जाएगी अपनी जोश गाउवाले और रिष्टेदारों से नजर मिला पाएंगे लोगों को पता चला ट्रांसजेंडर की फैमिली से हमने रिष्टा किया है तो पिता जी इस मामले में मुझे फैसला करने दीजिए क्योंकि लाइफ मेरी है मेरी बेटी की जिन्दे की मत खराब करो हम कुछ भी करने के लिए तयार है कि देखिया आपके रोने धोने से मेरे पिता जी का गुस्सा शांत नहीं होने वाला है मैं अनी से अकेले में बात करना चाहता हूं ओके, I'll call you back बेट बारिंग बारिंग, सर्ण आर्जे एंजिल बेट ये अक्सर तुम्हारे प्रोग्राम सुनता हो पर आशा नहीं थी कि तुम ऐसी होगी शल्वे स्टार्ट? शियर पंदरा मिनिट का टाइम है जो पूछना है पूछो वैसे आम जनता आपसे मिलने के लिए आपके ओफिस के सामने घंटों खड़ी रहती है यसे मैं इस इंटर्वी के लिए आपने प्राइरेटी दी वाई? पब्लिसिटी के लिए न? तुम अपने सवाल पॉजिटिव वे में क्यों नहीं ले जाती? वैसे भी मेरा ओफिस टाइम नहीं है और नहीं चनता के मिलने का समाय है इसलिए मुझे नहीं लगता कि इस इंटर्वी के आफिशल डूटी पे कोई असर पढ़ने वाला है यह रॉंग सर आपके अपॉइंट्मेंट के लिए मैं तीन दिन से आपके आफिस के सामने वेट कर रही थी जब बात नहीं बनी तो इस इंटर्वी के सहरा लेना पड़ा मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलने की कोशिश करता हूँ वैसे तुमारी प्रॉब्लम क्या है मैं एंजल नहीं बलकि मेरी कुटी हूँ मैं खुद ही एक प्रॉब्लम हूँ जैसा कि आप देख रहे है सच कहूँ तो मुझे तुमारे अंदर कोई प्रॉब्लम दिखाई नहीं दे रही है इतना ही नहीं तुम आरजे एंजल के नाम से एक बढ़िया इज़दार काम कर रही हो आजकल ट्रांसजेंडर को लोग उतनी बुरी नजर से नहीं देखते है सर हम जैसे लोग प्रोस्टिटूट्स हो या फिर भीक मांगने वाले लोग हो उन सब की नेगलिजिंस की वज़ए आप जैसे लोग ही है सर क्योंकि परस्नालिटी को दर्शाने वाला एक टूल है अपना शरीर शरीर से इंसान को आखना सही है एक्चली खुल कर बताओ तुम कहना क्या चाहती हो मेरी कुट्टी अगर तुम्हें कोई परिशानी है तो उससे बचाने के लिए मैं जो कुछ भी कर सकता हूँ अफकोर्स जरूर करूंगा और इस अपॉर्चुनिटी को मज़से छीनने वाले जो लोग है वो पुलिस डिपार्टमेंट में है बट दाट्स मैं ड्रीम दाट्स मैं अबिशन चार एकड़ की जो जमीन है अगर तुम उसके नाम पर कर दोगी तो वो लोग शादी के लिए मान जाएंगे तुम्हारे पापा ने फोन करके बताया मुझे तुम यहां शिफ्ट हो गई है ये उन्हें पता नहीं है और मैं उन्हें बताने वाली भी नहीं जमीन को एनी के नाम पर करवाने के लिए मेरी कुट्टी का मानना जरूरी है मुझे तो लगता है कि ये सब वो तुमारी जायदाद हड़पने के लिए ही कर रहा है भाई मेरा तो यही कहना है कि इस पे साइन मत करना मेरा भी सेम उपीनियन है मेरी तुम क्यों जायदाद ऐसे लुटाओगी माना कि तुम्हें कोई फिनांशल प्रॉब्लम नहीं है लेकिन अगर कभी प्रॉब्लम आ गई तो उसमें तो सपोर्ट मेलेगा जायदाद और पैसा यह मेरी प्रॉब्लम नहीं है मेरा तो बस यही सपना है कि महबाप मेरी कुटी नाम से मुझे पोकार है इसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए वाकिल ज़रा मुझे वो देना याद रखना पैसे से ही पैसा बनता है पेन हाद जूठा है न मैं तुमसे एक बात पुछूँ क्या तुम्हें अब भी उमीद है कि तुम्हें पुली स्पोर्स चॉइन करने का मौका मिल जाएगा और तुम्हारा चैन्ने में जो जॉब था क्या वो तुम्हें मिल सकता है सरा सोच कर देखो इतना बड़ा सैक्रिफाइस क्यों कर रही हो तुम्हें पागल हो गई हो क्या मुझे टाउन जाना है और एमेले से मिलना है हमारी बात क्यों नहीं समझ रही हो मैरी यो फाइटिंग लॉस्ट कॉस नहीं जब तक हारेंगे नहीं तब तक जीतेंगे कैसे हैं ठीक हारने तक ऐसे खिलते रहना है चलते हैं हलो साबो बोल रहे हैं बोल रहा हूं बिजी हो क्या मैरी कुटी बोल रही हूं सोचा अगर मैं खुद मिलने आऊंगी तो तो में प्रॉबलम होगी इसलिए फोन किया हम बात कर सकते हैं हाँ बताईए न बुलिए तुमसे एक प्रॉमिस करने के लिए फोन किया था मैंने मेरी वज़े से तुम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तुम उस पूरी जादात को ले लो मुझे नहीं चाहिए है हम लोग ऐसे नहीं है मेरी तुमसे बस एक ही रिक्वेस्ट है जब तुम्हारी शादी हो जाय तो हमेशा खुश रहना और एक बात और तुम्हारे किसी भी जगडे की वज़ा मैं बिलकुल नहीं बनना चाहती I hope you understand Yes Thank you दोबारा फोन करके कभी भी डिस्टरब नहीं करूंगी Wish you all the best Thank you Mary Kutty कोन है? Come Archie Angel को नहीं, Mary Kutty को एपउइंट किया है अब तो ठीक है ना? Mary Kutty मैंने तुम्हारा केस पढ़ा था बात में पता चला कि तुम जैनिया नो थोड़ा सा पढ़ने से ही पता चल गया था This is your result Mary Kutty तुम अकेली केंडिडेट हो जो P.A.C के लिए रीटेस देने जा रही हो Mary Kutty जब तुमने उसके खिलाफ आवाज उठाई थी तब गाउवाले भले ही तुमारे साथ ना हो लेकिन आज कई लोग ऐसे हैं जो तुमारा पूरा सपोर्ट करते हैं So, all the very best Thank you, sir रैसे ये टेस्ट पास करने के लिए नॉर्मली चालेस नंबर चाहिए लेकिन तुमारे ट्रांजेंडर होने के नाते 35 नंबर भी होंगे तो चलेगा उसके बाद तुम आगले महीने होने वाले फिजिकल टेस्ट में भाग ले सकती हो क्या हुआ? क्या इतना भी कॉंफिडेंस नहीं है कि तुम 35 नंबर पालोगी? कॉंफिडेंस की बात नहीं है, sir ये ट्रांसजेंडर नाम का जो वर्ड है ने ये आपके मुझसे कैसे निकल जाता है, sir मुझ जिसे लोगों को जब आप ऑफिशली देखेंगे तो इस दुनिया में एक नहीं प्रेणा को जन दे सकते है, sir ट्रांसजेंडर के नाम पर मुझे एक भी सुईदानी चाहिए, sir मेरा कहने का मतलब ये नहीं था समझ गई, sir इस टेस्ट में 35 मार्क्स लाने से मैं टेक्निकली पास हो जाऊंगी लेकिन मैं 40 से ज्यादा मार्क्स लाऊंगी तभी फिजिकल टेस्ट में हिस्सा लूँगी ये मेरा प्रामिस है Otherwise, I will consider myself failed इतने गुस्से की जरूरत है क्या? हाँ है Good मेरी खुटी अब मेरी समझ में आ गया इसलिए बच्चों से लेकर आज तक मुझ जैसे लोगों ने तुम्हारे साथ जो कुछ भी वर्ताओ किया है उसके लिए मैं माफी मागता हूँ ये बात मैं सीरियसली बोल रहा हूँ बात वो नहीं है सर तो फिर? जिन्दगी में पहली बार मुझ से किसे ने माफी मागी सर जिस दिन तुम लोग सवाल करना छोड़ दोगे समझ लेना उस दिन तुम्हारी तरक्की रूखई Never stop asking questions हलो, सर, सर, सियाई सर, सियाई सर, हाँ सर, ठीक है सर, दो दिन की महलत देज़े सर, ओके, क्या हुआ सर, सियाई साब ने क्यों फोन किया था, हमें क्या करना है, वो हम तय करेंगे, फिजिकल टेस्ट में पास होने के बाद, ये ज़रूरी है कि पुलिस वेरिफिकेशन हो, और नहीं तो क्या, अगर ऐसे लोग पुलिस में आएंगे, तो डिपार्टमेंट की बदनामी होगी, और ऐसे लोगों को हमें सैलूट मारनी पड़ेगी, सर, ये ठीक नहीं, क्यों आन अंदर करवाते हैं, इसमें वो बुरी तरफ हस जाएगी, दूसरे केस में वो निकल जाएगी, ऐसे समय में उसके लिए केस क्रिट करना असान नहीं होगा, पर मैं तरीका ढूंड लूँगा, लेकिन वो कैसे, तु चुप चाप रहेगा कि नहीं, इतनी पिटाई के बाद जान चुके हैं, फिर भी वो मुझे अपने घर की बहु बनाने के लिए तेयार है, ये उनका बड़पन है, इसलिए अब तुम कोई प्रॉब्लम क्रियेट मत करना, तुम मुझसे दूर रहोगे तो मेरे लिए अच्छा होगा, इतना ज्यादा गुस्ता नहीं करना, ये मैं नहीं आओगे, कभी नहीं आओगे, तुम बेफिकर रहो, मेरा एक भाई ये इस बात का मुझे गर्व था, पढ़ाने के लिए, एडवाइस देने के लिए, मेरी हर प्रॉब्लम में साथ देने के लिए, तुमने ऐसा क्यों किया, ये बात तुम थोड़े दिनों में समझ ज नहीं मिला, वो तुम्हें अपने हजबंट से मिलेगा, लेकिन फिर में तुम अपने पैरों पर खड़े होना, बी यॉरसेल्फ, बी बाई यॉरसेल्फ, एन्हीं, मुझ में जो भी प्यार है, वो सब आज तुम पर ने अचा हो रहे, अज मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिन है, वैसे खुशी के लिए खास वज़े का होना ज़रूरी नहीं है, बस एक पॉजिटिव थॉट ही काफी है, प्रग्राम को शुरू करने के लिए, यॉर्वित मी, आज जी, एंजल, शादी हो गई, फंक्शन अच्छा हुआ था, सारे महमान आये थे, फोटोस देखना चाहोगी, और्फनेज के बच्चों को बिरिया नी खिलाई, चाहो तो फंक्शन में जाकर खाना खाकर आ सकती हो, ये कोई फिल्म है क्या, बच जाके आजाओ, चैपल में ये किसी को पता नहीं चलेगा, अलविन, तुमारी सिस्टर भी क्या कर रही है, प्लस वन, टू, या थ्री, ऐसा कुछ तो कर रही होगी, क्यों पुछ रही हो, बस हैसी, वल्कम बैक टिदे शो, साबू के घरवाले आते ही होंगे, ड्रेस चेंज करने गए है, और टीचर भी एनी के साथ अभी आ जाएगी, उनको अपने इसाब से आने दो, मामला अभी वो नहीं है, साबू और एनी का घर पहले अच्छी तरह से बस तो जाने दो, ये रस्म पूरी हुई, तो लगा सिर से बोज उतर गया, वैसे लड़कियां बोज नहीं होती हैं, फादर, लेकिन मन में चिंता तो रहती है, लड़का हो या लड़की हो, अगर वो अच्छा है, तो गाहाँ वालों को घर वालों को अच्छा ही मानेंगे, लेकिन ये सारी बाते बोलकर तुम चर्च जरू आ जा फादर बस ऐसे ही पूछ लिया, क्या तुम उस एंजल से मिलना चाहते हूं, जी हाँ फादर, आओ, हाओ, मैं उसके दिल को जानता हूं, वो एहनी की बराई के लिए प्रे कर रही और गाना गा रही है, उसमें जो टैलेंट है, जो क्वालेटी है, वो तुमें पता है क्या फिलिप, इतना कुछ होने के बाद, उसने कभी भी इश्वर के सामने शिकायत नहीं किये, ये मैं जानता हूं, ऐसे लोगों का साथ, इश्वर आसानी से नहीं छोड़ता है, इस P.A.C. टेस्ट में वो जो अरे हरुआ, तो ये मैं जानता है, तो बाद में ध्यां गमिरहां, ं coral妳, मैं जानता है, जानता है, आसव कर दो एप एंदया है. आज बहुत ही स्पेशल डे है आरजे को चाहने वालों के लिए क्योंकि आज उनका बर्थडे है और आज का ये सारा प्रोग्राम एंजेल डेडिकेट यू आरजे एंजेल को बर्थडे विश करने के लिए आप फोन कर सकते हैं तो इंतजार कैसा? तुम किसे ढूण रही हो मैरी कुटी? सारे बच्चे अभी FM स्टेशन पर हैं और बर्थडे वाला गाना उन्हों नहीं गाया इस नए जन में मैरी कुटी तुमारा फर्स बर्थडे हम लोग ऐसे सेलिबरेट करेंगे ये ही हमने प्लैन किया था क्यों? कोई शिकायत है क्या? वो बच्चे जानते हैं कि मैं ही आर्जे एंजल हूँ उन्हें जानने दो और चाहताओं कि धिरे-धिरे सब को पता चले छुपाकर रखने से क्या फायदा? तुम कोई घलत काम तो करने ही रही हो ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा सर्प्राइज है फादर आपका कोई जवाब नहीं एंजल आप बहुत अच्छी हापी बर्दे एंजल एंजल ही मेरी इस काम्याभी की प्रेरिना है तो आप लोग भूलियेगा मत आर्जे एंजल को बर्थडे विश करने के लिए सब्सक्राइज एंजल के लिए एंजल के लिए एंजल के लिए एंजल के लिए आप यहां किसे फंक्शन के लिए आए क्या मैं फादर को बलाती हूं नहीं रहने दो मैं यहां मेरी कुट्टी से मिलने के लिए आया हूं खुशकिस्मत हो कि 27 साल की उम्रों में अपना पहला बर्डे सेलिब्रेट कर रहे हूं यह हमारी तरफ से बर्डे का छोटा सा गिफ्ट है मैंनी मैंनी हैपी रिटन्स यह एक कंट्रोवर्शनल केसे इसलिए मैंने खुद ही आकर डिलीवर करने का फैसला किया इसके अलावा इसकी एक और वजह भी है मेरी कुट्टी तुमारे PSE return test का result आ चुका है there is a good news and a bad news पहले कौन सी सुनाओ good news is मेरी कुट्टी पास हो गई है bad news? bad news मेरे लिए है return test देते समय चालेस मार्क से ज्यादा लाने का जो मेरी कुट्टी का confidence था दरसल मैंने उसे तुमारा गुसा समझा जबकि वो आत्म विश्वास था जो तुमारे अंदर भरा हुआ है you have scored 57 marks congrats अब मेरी कुट्टी बेहचक फिजीकल टेस्ट के लिए तयारी कर सकती है all the best आज हम सब के लिए गर्व महसूस करने का दिन है state police force में SI selection में किसी शक्स का हिस्सा लिना कोई मामूली बात नहीं होती है इतने सालों से हम जिसे transgender के नाम से जान रहे थे वो मेरी कुट्टी ही SI के लिए सेलेक्ट हुई है इसकी उमीद हमारे state के लोगों ने वैसे की नहीं थे सारी तकलिफों को परदाश्ट करके दिल से मेहनत करके हम कुछ भी करके दिखा सकते हैं ये मेरी कुट्टी ने साबित करके दिखाया है हमें उस पर गर्व है अगर वो पुलीस बन सकती है तो तुमें ढूब के मर जाना चाहिए अगर तुम्हारी बहन मर बन जाएगी तो ये भी अचीवमेंट होगा ना धियान से गाड़ी चलाओ इश्वर के आशिरवाद से और सभी लोगों के आशिरवाद से में प्रार्थना करता हूँ कि वो सफल रहे आमीन इतनी बार उसकी आवाज सुनने के बाद भी मैं उसे पहचान नहीं पाया हमेशा मैंने उससे नफरत ही की कभी उससे प्यार से बात नहीं की अपने बेटे को अगर हमने थोड़ा भी समझा होता तो जिन्दिगी में उसे इतने धक्के नहीं खाने पड़ते मैं सही कहराऊगा जो हुआ वो अच्छे के लिए हुआ क्या वो फिर से घार वापस आएगा नहीं वो नहीं आएगा उसने वो तसे कहा है तुम्हारी विल्पावर को सच में मैं मान गई तुम्हारी जगे मैं होती तो कब का हार मान गई होती and that calls for a celebration हम इस celebration के लिए कुछ और स्टिजेस पार करने होंगे वैसे तन्नू चनने से वापस कब आएगी चनने से तो वो अब सीधे vacation में आने वाली है तब तक तुम मेरे घर पर आकर रहो ना नहीं मुझे भी बहुत सारे काम है जैसे और किसी को कोई काम ही नहीं है यह बेर की बतल चुपा कर रहो सामने पलीस चेकिंग हो रही है राइव जो तुम कर रही हो ना तो अपर क्यों रुको रुको गाड़ी साइड में लो मानना पढ़ेगा तुम दोनों फुल मूड में हो चलो नीचे उतरो क्या है जल्दी बताएगा जाओ वहां साहब उला रहे है चेक करो चलो फूक मारो अरे अरे आप लोगों के साथ फीमेल कॉंस्टेबल नहीं है क्या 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 फीमेल कॉंस्टेबल तुम्हें घर से लेकर आना चाहिए फीमेल कॉंस्टेबल चेक करो है फूको ऐसे नहीं ऐसे बढ़ा अधर कि कुक को. लैसेंस वे है है तुमारा इस लाइसेंसे है तुमारा लाइसन्स काया यह तुमारा लैसेंस काया है? मैंने रेफ्लाई किया है. इस वालिद रेइड नाउ जुनाश्बाक छीए वीशना आदो नो इस द्याड़ी सी द्चर्ण हो रही है इसा बताने की जरुड़त नहीं है मुझे उफेंडिंडिंग पुलिस ओफिसर तीन महने के लिए अंतर करवा दूगा इसमें कौन सा ओफेंस है सर वो भी बताता हूं क्या हुआ रहे काार में कुछ नहीं तो इसकी पूरी बौडी चेक करनी पड़ेगी प्रिमिल कॉंस्टीबल तो सुबह आएगे सर वीमिल खॉंस्टीबल नहीं है तो बागी चारanka फॉल्स टेशन में करेंगे क्यों नजदीक में ही तो आपका घर है नहीं सर तो अपने उपर काबू नहीं रख पाएंगे क्या बोलती हो वहाँ चलें नहीं लेट्स फिनिश टॉफिया यह हुई ना बात वहाँ कड़ी हो जाओ उसे वहाँ रखो और हाथ उपर करो हाथ उपर पुलिस अफिसर पर हाथ उठाती है तेरी तो इतना काफी है यह सब क्या है मैडम तुम जानती हो अभी जो तुमने किया उससे दो गुना ज्यादा तुम्हें दिलाओंगा इसका वुआदा करता हो बहुत समय बात लिए आपन दोनों को जीप में डालो चलो जीप में बैठो बैठो यह मेरी कुटी का केस क्या है केस विड्रो करने के लिए होम डेपार्टमेंट से एक सब्मिशन आया है सर वो वो गलत है सर वैसे एक्चली हुआ क्या था सर वो दारू पीकर गाड़ी चला रही थी उसको चेक करने वाले ओफिसर पर उसने हाथ भी उठाय सर केस रिजिटर करने के बाद हमने उससे छोड़ दिया सर ओ इसका मतलब है उसने तुम्हें मारा है साथ में काम करने वाले कर्मिशारी को एक औरत मारती रही और तुम्हें चुपचाप खड़े देखते रहे बड़ी शर्म की बात है उसे चू नहीं सकते न केस बन जाएगा सर ओके, तो अब तुम्हें इसमें क्या परिशानी है मेरी कुट्टी ऐसा ही सेलेक्शन की प्रोसेस में है इस तरह का केस उस पर असर ढालेगा ये छोटा सा मामला है, तो केस विट्रो कर दूँ ये आप क्या कह रहे हैं सर, दारू पीकर बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाना और एक पुलिस आफिसर पर हाथ उठाना इसे छोटा मामला कह रहे है आप चाते हैं कि वो डिपार्टमेंट में काम करे मुझे तो ऐसा लगता है कि इस केस इस फैबरिकेटेड और हालात ऐसे बन गए थे कि उसे हाथ उठाने के लिए मजबूर होना पड़ा मिटनेस भी यही कहते हैं और ये मेडिकल सर्टिफिकेट भी नकलिये अगर ये साबित हो गया कि तुमने अपनी पोस्ट का गलत फायदा उठा कर उस पर ये केस बनाया है तो ये तुम्हें भारी पर सकता है मैं ये केस विट्रॉ कर रहा हूँ ये अधिकार आपके पास है सर पर आप ऐसा करेंगे तो ठीक नहीं होगा इस केस में पूरा डिपार्टमेंट मेरे साथ है सर मुझे धंकी दे रहा हो रिक्वेस्ट कर रहा हूँ एक प्रांसजेंडर अगर डिपार्टमेंट में ऐसा ही बन कर आए तो डिपार्टमेंट का नाम बदनाम हो जाएगा सर क्यों देखा जाए तो ऐसा कोई शक्स हमारे डिपार्टमेंट में आएगा तो हमारे लिए गर्व की बात है और वैसे भी तुम्हारे जैसे नाकाविल लोगों से भरे हमारे डिपार्टमेंट में उसके आने से फायदा ही होगा तुम्हें कोई परिशानी है? वैसे भी इस केस को यही पर विड्रा करना हमारे लिए बहतर होगा कोट में ये केस कहीं नहीं टिक पाएगा इस बारे में मैंने एडवोकेट से बात भी कर लिया जब फैसला करी चुके हैं तो आपकी मर्जी सिर्फ मेरी मर्जी नहीं Home Department से इस केस की जो रिपोर्ट आई है I'm supposed to submit the report और मैं वही कर रहा हूँ जो सही है कुझुपाल मैं तुम्हारे खिलाफ एक इंक्वारी भी बिठाने जा रहा हूँ याद रखना Thank you, sir Mr. कुझुपाल मेरी कुट्टी जैसे काबिल लोग जो ठान लेते हैं उसे करके दिखाते हैं हमें उन्हें मौकाश जरूर देना चाहिए Please don't try to stop her मेरी दिदी यह वाला जब आपको फादर बुला रहे हैं कोई लेटर आया हूँ है आपको आईटी काड़ लाने के लिए बोले मैं भी आते हैं यह लोग जो करोड़ों की चीटिंग करके देश से भाग जाते हैं उन्हें कोई पकड़ने वाला चाहिए आरे जो सवाल जहां करना चाहिए उसे वहां करो ना यहां क्या दा देखो यही है मैरी कुट्टी लेकिन फादर यह तो आरे यह असली मैरी कुट्टी है शक मत करो दे दो आपका आईडी काड यह लिजे पिन ठीक है मैं चलता हूँ यहां इसे खोल कर देखो बेटी कहीं यह किसी नए केस का मामला तो नहीं है क्या बात है मैं पहली बार अपने नाम से एक लेटर रेसीव कर रही हूँ इसमें चाहे जो भी हो यह मेरे लिए एक अच्यूमेंट है अगले मैने साथ तारी को फिजिकल टेस्ट है यह उसका इंटिमेशन लेटर है इश्वर तुमारा साथ दे रहा है अब विजय निश्चित है प्रेक्टिस अच्छि होनी चाहिए आरी क्या माथ डरी के थी फादर कल से तुमारी प्रेक्टिस अच्छी होनी चाहिए थैंक यह सो मच फादर शो कर दो पोलिस उनिफॉर्म में फोटो खीच कर मुझे भेजना मेरी ले इतना काफी है वैसे अब मेरी जिन्दगी में कोई कमी नहीं है हम लगोंने ख़बर सुनी, all the best थेंक यू गुद मार्निंग गुद मार्निंग करली फिजिकल टेस्ट है ना, all the best थेंक यू अभी थोड़ा बदलाव होने लगा है बेटी, सही का ना अब आरजे एंजेल लाम की जरुवत है क्या अरे इतना आत्म विशास है वो बात नहीं है, कल फिजिकल टेस्ट के लिए जाते वक्त, आरजे इंजे लाम की सेकेरेट की जरुवत नहीं है, सच में, ऐसा मुझे लगता है फादर, life moves on अगर दुबाई चली जाएंगी, तो फिर वापस नहीं आएंगी क्या अंजल मुझे नहीं पता जोबन, लेकिन अगर वापस आगे, तो भी इस तरह नहीं रहेगा इसका क्या मतलब? वो कह वत नहीं से नि, कि धनुश्य निकला, बान कभी वापस नहीं आता बिकर्ज स्थाई कुछ भी नहीं रहता, तो इंसान को भी बदलाव लाना ही पड़ता है बदलाव? कैसे बदलाव? खेर जो भी हो, जाते से मैं मोबाईल नमबर देके जाना, बहुत दिनों से मांग रहा हूँ दो भई का नमबर मैंने भी तक लिया नहीं है ठीक है, कुछ भी कोव एंजल, तुम्हें सुनके मुझे बहुत खुशी होती है हाँ मुझे भी थैंक यू सो मच, I'll miss you पिछले कुछ दिनों में आप लोगों ने जो प्यार मुझे दिया, जो इज़्जत दी, जो सुकून दिया, उसके लिए बहुत भाशक रिया This is RJ Angel, signing off from Mission FM, see you soon all, bye-bye कल से तुम्हें इस शो को लेकर दूम मचाना है, तुम्हारा कोई भी रेप्लेसमन नही है कर दूम्हें, because you are the best मेरी आँटी, मेरी आँटी, मेरी आँटी, अब सब मिलकर आपके ब्रादना गरें Oh, thank you so much dear Mary, you can do it Thank you All the best Mary Thank you so much Stephen कर दोर्गने है क्ंच to क्च्च कर दूम्हें कर benim सकत Tucson करोंक मेरी वें कर दोर्ड़ने को रेज़्िँ कर दोर्ड़ने है सकते है कर सकतू हम कर दूम कर दोर्मादों करे हम तूम चलप कर दो कर दो मैं हमेशा रिष्टेदारों और समाज के बारे में सोचकर डरता रहा अपनी इज़त और अपनी बदनामी के डर से कभी तुम्हें समझी नहीं पाया बेटा में तुम्हें प्यार नहीं करता ऐसा कभी सोचना भी मत मुझ में हिम्मत नहीं थी जो कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेने वाले हैं वो जल से जल गरंड में पहुंच जाएं उची दिर में कॉम्पिटिशन स्टार्ट होने वाला है इतने दिनों से तुम अपनी जिन्दगी की लड़ाई अकेले लड़ रहे थे अब मैं तुम्हारे साथ हूँ मेरी कुटि महरोसा बनाए रखना कर लड़ कर देका वाला में प्रॉपू कुम्हारे बनाए वाला मात बनाए बनाए उतना है कि विछिगल टेज सेंट पास होने के लिए आपको आप स्टेजें सपार नहीं होंगे उन्में से उन्में धुस पाल कर ली तो आप सेल्च हो जाएंगी और जो चार में से यक में भी फेल हो गया तो भूह बाहर निकल दिया जा预का हम बस यही कामना करेंगे कि किसी भी स्ट्रेज में आप कहीं फेलना हो जाए। Best of Life है सीने में दिल में तूफा रह जाएगी सारी दुनिया है ना जब यू बनाएगी दुकी बचा लड़कर दड़कर देना होगा इंतिहाँ हम मैं पिछले चार आउंड में पास हो चुकी हूँ अब पांच भी स्टेज बाकी है सव मेटर सत्रा सिकिन में पार किये तो फिजिकल टेस्ट में पास तुन्हें तू कमाल कर दिया पताजी मिलने आदे तुर दिर बाद बीकी मुझसे और जो मेरी कुट्टे नाम से पोकारा रियली आज कदन ते लिए बहुत कहास है यू अब बन बना गो गे एट थैंक यू सो मुझ पूरे हो जाएंगी सारे अर्मान दिल जाएंगी तुझको तेरी पैचान इस सबसे देखें का सारा जहान जब का विधाता है सबसे महान हो जाएंगी सारी मन्सिल्दा साथ जस्पा है सीने में धिल में तूफान तह जाएंगी सारी दुनिया है दान जब तू बनाएंगी कुछ की प्रचार लड़कर दटकर देना होगा एं निहाँ इस इंट्रव्यू को किलियर करने के बाद केरला पुलिस में काम करने वाली पहली ट्रांसजेंडर एसाई तुम होगी अपनी सेक्श्वलिटी को मेरी कुट्टी बहुत ही हिम्मत के साथ सबके सामने लेकर के आई और कोई नहीं हमी होते हैं उसके बाद ही दूसरों के साथ इमानदारी बरस सकते हैं आज हम में हम्मत है यह बताने की यही रेवलुशन है क्या हुआ वो सस्पेंशन में है और नहीं तो क्या हुआ सर यह डिस्ट्रीक हेड़कॉर्टर से आये मेरी कुट्टी के लिए पुलीस वेरिफिकेशन ओडर है सर ऐसा होगा मैंने कभी नहीं सोचा था रिपोर्ट एक सब्ता में सब बिट करनी है हमारी सारी कोशिशे नाकाम हो गई सर मानना पड़ेगा इसमें बहुत दम है दरमत काम करें मॉनिंग यहां कोई लीगल काम नहीं हो रहा है जो सानमेन करने पड़े बैठिये तुम्हारे एसाई सेलेक्शन के लिए इंक्वाइरी आया हुई है मैं सर्टिफिकेट दूंगा तब ही एसाई बनोगी हद में रहोगी तु सही पोस्ट रहेगी नहीं तो साइबर सेल में पड़ी रहोगी जो कर रहा हूँ न उसे ऐसान मनना समझ रही हो मेरे खिलाफ रिपोर्ट नहीं कर पाऊगे जानते कारण क्या है मेरे खिलाफ कोई केस रिजिस्टेड नहीं है और शिकायत भी नहीं तुम्हें क्या लगता है कि तुम जीत गई हो डिपार्ट्मेंट में आजो एक बार वो हम मर्दों की दुनिया है वहाँ दिखा तुम्हें यह मर्दों की दुनिया नहीं सर और नहीं और तो की काबिल लोगों की दुनिया है रिस्पेक्ट यह मेरी इंटिक्रिटी है अब आप मैंने कुछ नहीं बिगाड सकते हैं मैं आपके नीचे नहीं आपके बराबरी में काम करने वाली हूँ याद है मैंनो उस दिन क्या कहा था अच्छे पलिस ओफिसर में क्या-क्या विशेष्टा होनी चाहिए टेक माइ वोर्ट फो दाट मैं मेरी कुट्टी केरल पुलिस के तौर पर मैं शपत लेटी हूँ हमारे भारत के समीधान के नियमों का पालन करते हुए अपनी पूरी इमानदारी और निष्ठा के साथ केरल पुलिस का हिस्सा बन कर अपने करते में का फानल करूगी आज देश में पहली बार ट्रांसजेंडर एसाए मेरी कुट्टी ने शपत ग्रहन की है ये पुलिस डिपार्टमेंट के इतिहास में पहली बार हुआ है समाज में बदलाव लाने के लिए मुझ जैसे कुछ लोग मिसाल के तौर पर डिपार्टमेंट में होने चाहिए ऐसा मेरी कुट्टी ने बयान दिया है ऐसा है कुझुपाल जिस पुलिस टेशन में है उसी पुलिस टेशन में मेरी कुट्टी को पोस्टिंग में लिए यस, यस, यस कॉंग्रेचुलेशन तुम्हारी पहली पोस्टिंग ही एक थाना इंशार्ज के रूप में होई है तुम बड़ी किस्मत वाली हो तैंकिज सेर आज पूरे स्टेट को तुम पर गर्व है तुम एक मिसाल बन गई हो मेरी कुट्टी तुम पुझा करती थी न कि एक अच्छे ट्रांसजेंडर को क्या कहा जाना चाहिए अगर मर्दों को हीरो कहा जाता है तो तुम लोगों को शीरो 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 ि को लेओब को लेओब को कुब है आप में से कितने लोग पुलिस टेशन जाते हैं लेकिन अफसोस की बार वहाँ पर कितनों के साथ अच्छा विवहार होता है पुलिस टेशन हर किसी के लिए एक बुरे सपने जैसा होता है लेकिन अब समय बदल रहा है अब से आपकी सभी समस्यां को सुना और उन्हें सॉल्व किया जाएगा हमारी नई सब इंस्पेक्टर सपता हमें एक घंटा यहां हमारे साथ गुजारेंगे आज से पुलिस टेशन आपका घर होने जा रहा है तो सभी गर्व के साथ स्वागत कीजिये हमारी सब इंस्पेक्टर मेरी कुट्टी का गुद मॉर्निंग मैं हूँ मेरी कुट्टी